नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी। देखिए BSTC एग्जाम की अगर बात करें तो इस वीडियो में हम कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने वाले हैं। इसमें हिंदी और राजस्थान जीके के मैं क्वेश्चन लेकर आया हूं। तो देखिए आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी और ये क्वेश्चन आप ज़रूर प्रैक्टिस करना, क्योंकि देखिए कभी-कभी हमारी तैयारी काफ़ी बहुत अच्छी हो जाती है, लेकिन क्वेश्चन की हम प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो हमारा क्या है, एक तरह से आत्मविश्वास नहीं जागृत होता है। जब तक हमारा आत्मविश्वास नहीं बढ़ेगा तब तक हम एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे कर पाएंगे। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ हिंदी और अपने राजस्थान जीके के लगभग इस वीडियो में 35 क्वेश्चन हैं, तो आपको वीडियो अंत तक ज़रूर देखना है और साथ साथ कमेंट करते हुए इनका सही आंसर चलना है। तो देखिए पहला क्वेश्चन अगर देखें क्या कह रहा है अपने, वह आगे बढ़ता गया और लोग पीछे रह गए, यह किस प्रकार का वाक्य है? सरल, मिश्र, संयुक्त या इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए मैंने आपको पहले भी बताए, अब भी बता रहा हूँ, आप ध्यान रखें। वाक्य के आपके 3 से 4 प्रश्न हर बार पूछे जाते हैं। ये टॉपिक आप अच्छे से पढ़ लेना, रचना के आधार पर ले ली ले लीजिए या फिर अर्थ के आधार पर अपने 3 से 4 प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 3 से 4 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो देखिए इसमें अगर देखें, वह आगे बढ़ता गया और लोग पीछे रह गए, और इसमें क्या है अपने ये योजक शब्द हैं, वह आगे बढ़ता गया, लोग पीछे रह गए, ये एक दूसरे के ऊपर निर्भर नहीं कर रहे हैं, और यहाँ पर ये क्या योजक शब्द लगा हुआ है। तो इस प्रकार के वाक्य अपने क्या होते हैं, संयुक्त वाक्य होते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और देखिए एक दूसरे के ऊपर अगर ये वाक्य निर्भर कर रहे होते तो ये अपने मिश्र वाक्य हो जाता है, क्योंकि देखिए अगर यहाँ पर होता कि अगर वो मेरी मदद करता तो मैं भी आगे बढ़ जाता, अगर वो मेरी मदद करता तो मैं आगे बढ़ जाता, यानी कि एक दूसरे से क्या है निर्भर कर रहे हैं। तो ये इस प्रकार के वाक्य क्या होते हैं, अपने मिश्र वाक्य होते हैं, लेकिन ये एक दूसरे के ऊपर निर्भर नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर क्या है योजक शब्द हैं, तो ये भी अपने क्या है संयुक्त वाक्य है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, भरत कल यहाँ आएगा या लक्ष्मण उससे मिल आ, उससे जाकर मिल लेगा। क्या हो जाएगा इसका आंसर? यह किस प्रकार का वाक्य है? सरल, मिश्र, संयुक्त या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पर भी ये या योजक शब्द हैं, ये भी अपने क्या है संयुक्त प्रकार का वाक्य है। ऑप्शन सी इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी अपने संयुक्त वाक्य हैं। जब आप वाक्य अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको ये अच्छे से आराम से समझ में आ जाएंगे क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, राम ने रावण को मारा, इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? राम ने रावण को मारा, तो देखिए उद्देश्य और विधेय अपने वाक्य के दो अंग होते हैं। उद्देश्य होता है एक तो, और एक होता है अपने विधेय। उद्देश्य किसे कहते हैं? कर्ता और कर्ता के विस्तार को अपने उद्देश्य कहते हैं। इसमें उद्देश्य को ही पूछा है, तो इसमें कर्ता कौन है? अपने राम है, राम। तो राम ही क्या हो जाएगा इसमें? उद्देश्य हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, उद्देश्य है अपने।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन चार। क्वेश्चन चार क्या कह रहा है अपने? इसमें इच्छावाचक वाक्य कौन सा है? इच्छावाचक, आप अच्छे हैं ना, तुम्हारी उन्नति हो, आप प्रातःकाल उठे, अपना काम स्वयं करो। इसमें अपने इच्छावाचक कौन सा है वाक्य? तो देखिए आप अच्छे हैं ना, ये तो अपने क्वेश्चन मार्क लग रहा है, ये प्रश्नवाचक वाक्य है। आप प्रातःकाल जल्दी उठें, एक तरह से ये तो अपने एक सलाह दी जा रही है, जल्दी उठिए, ये भी अपने इच्छावाचक नहीं, इच्छा इसमें प्रकट नहीं हो रही है, इसमें हो रही है अपने क्या, कौन सी, तुम्हारी उन्नति हो, इसमें इच्छा प्रकट हो रही है अपने इच्छावाचक वाक्य, ये हो जाएगा अपने ऑप्शन भी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन फाइव है, इनमें से सही वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो देखिए इनमें से सही वर्तनी कौन सी अपने स्रोत को अपने सही वर्तनी के अनुसार किस प्रकार लिखेंगे अपने? तो देखिए इसमें ये दोनों तो आप देखते ही काट देंगे अच्छे से, मेरे मेरे को पता है ये दोनों तो आप सही करके आओगे नहीं, इन दोनों में आप कंफ्यूज होगे कि इनमें दोनों में सही कौन सा है। तो आप ध्यान रखें इसमें ये त्र की मात्रा पूरी है और इसमें ये आधी है, तो ये चौथा आपने एकदम सही होगा। इस प्रकार लिखते हैं अपने स्रोत ये, तो आप ध्यान रखें ये ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ये एकदम सही है, ये सही नहीं होगा, ये वाला सही होगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन छः, इनमें से सही वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? कृत कृत्य की अपने सही वर्तनी बतानी है। तो इसमें भी आप ध्यान रखें, देखिए साथ साथ आप भी कमेंट करते रहिए, केवल क्वेश्चन देखने सुनने से ही कुछ नहीं होगा, खुद भी एक्टिव रहना पड़ेगा। आप भी खुद भी मन में आंसर सोचिए कि इनका आंसर क्या हो सकता है। तो देखिए इनमें शुद्ध वर्तनी कौन सी अपने, कृत कृत्य हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, कृत कृत्य इस प्रकार लिखते हैं, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। इसको इस ऑप्शन ऑप्शन में भी आप कंफ्यूज हो सकते हैं, कृत कृत नहीं होगा अपने, कृत कृत्य होगा अपने, ऑप्शन ए इसका एकदम करेक्ट आंसर होगा ये। अगला प्रश्न है, सही वर्तनी वाला शब्द कौन सा है अपने? चौवन, चौवन, चौपन या फिर चौपन, क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए फिफ्टी फोर अपने ये इस शब्द के लिए अपने सही शब्द कौन सा है मानक शब्दावली के अनुसार अगर देखें तो, तो चौवन इस प्रकार लिखते हैं, ये ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है, चौवन ऑप्शन ए इसका हो जाएगा एकदम सही आंसर। अगला प्रश्न है, पढ़ाई शब्द में यह प्रत्यय कौन सा प्रत्यय है अपने पढ़ाई में? ई, आई, डाई या ई, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए पढ़ाई में अपने आई प्रत्यय है, ऑप्शन बी इसका एकदम सही आंसर होगा आई। हार प्रत्यय किसमें नहीं है अपने? लुहार, खेवनहार, जाननहार, पालनहार, क्या हो जाएगा इसका आंसर? हार प्रत्यय किसमें नहीं पूछा है इसमें, तो देखिए खेवनहार में है, पालनहार में है, जाननहार में है, लेकिन लुहार में अगर बात करें तो लोहा धन आर होता है, इसमें आर प्रत्यय, हार नहीं, इसमें आर प्रत्यय है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, इसमें नहीं है।
अगला प्रश्न है, जिसके ऊपर किसी का उपकार हो, वाक्यांश के लिए प्रयुक्त एक शब्द निम्न में से कौन सा है? तो देखिए, जिसके ऊपर किसी का उपकार हो, वाक्यांश के लिए प्रयुक्त एक शब्द कौन सा है अपने? कृतार्थ, परोपजीवी, उपकृत या फिर उपमेय। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए, इसका एकदम करेक्ट आंसर अगर देखें तो उपकृत्य होगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन ग्यारह है, किसी मत का सर्वप्रथम प्रवर्तन करने वाला वाक्यांश के लिए प्रयुक्त एक शब्द क्या हो जाएगा? देखिए, किसी भी मत का सर्वप्रथम प्रवर्तन करने वाला, किसी भी मत को सबसे पहले चलाने वाला, जैसे अपने जैन धर्म में जैन मत को सबसे पहले प्रवर्तन करने वाले, इस प्रकार हम यूज कर सकते हैं आदि प्रवर्तक, आदि प्रवर्तक, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। किसी मत को प्रवर्तन करने वाले आदि प्रवर्तक कहलाते हैं, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन बाईस है, नवनिधि में कौन सा समास है? अव्ययीभाव, द्विगु, कर्मधारय या बहुव्रीहि समास। देखिए, ये क्वेश्चन हमने पहले भी देखा है, आपको अच्छे से याद होगा, नहीं याद है तो वापस आप इसको समझ लीजिए। नवनिधि में कौन सा समास है? ये संख्यावाचक शब्द आगे आ रहा है, संख्यावाचक यानी कि नौ निधियों का समाहार है। संख्यावाचक शब्द आ जाए तो अपने द्विगु समास होता है। ये क्या है अपने? द्विगु समास, ऑप्शन बी इसका एकदम सही आंसर है, ऑप्शन बी। क्वेश्चन तेरह है, किस कर्म में आ, किस क्रम में कर्म तत्पुरुष समास नहीं है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? यथा समय, जल पिपासु, स्वर्गगत या फिर यश प्राप्त। कर्म तत्पुरुष मतलब क्या हो जाएगा? कारक चिन्ह को किसमें यूज नहीं होगा अपने? देखिए, जल पिपासु में अगर देखें तो जल को पिपासु, यश को प्राप्त, स्वर्ग को गत। लेकिन यथा समय अगर देखें तो जैसा समय है वैसा इसका समास विग्रह होता है, और यथा समय में अपने अव्ययीभाव समास होता है, अव्ययीभाव, और बाकी सभी में अपने कर्म तत्पुरुष हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट अपने एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निश्चल शब्द में कौन सा उपसर्ग लगाएं? निश्चल में क्या हो जाएगा इसका आंसर? नी, निर, निह या निस, क्या होगा इसका आंसर? आप भी बताइए फटाफट। निश्चल में अगर बात करें तो निस उपसर्ग है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, निस उपसर्ग, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, आचार शब्द में अति उपसर्ग जोड़ने पर नया शब्द क्या बन जाएगा अपने? अतिचार, अति आचार, अत्याचार या अत्याचार, क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए, अति उपसर्ग किसमें जोड़ना है अपने? मूल शब्द कौन सा है अपने? आचार में अगर देखें तो आचार में अगर अति उपसर्ग जोड़ेंगे तो देखिए क्या होगा इसमें, मूल शब्द क्या बनेगा अपने? इस ती में अपने ई की मात्रा है, कौन सी मात्रा? ई, और ई के बाद अगर कोई विजातीय स्वर आए तो उसका क्या बन जाता है अपने? य बन जाता है, य। और यहाँ पर विजातीय स्वर कौन सा आ रहा है? आ आ रहा है, तो य का क्या हो जाएगा? या हो जाएगा, या। और आगे यहाँ पर क्या है? ई की मात्रा इधर चली गई, यहाँ पर अत बचा है केवल अत, यानी कि ये त आधा ही बचा है, तो अ आधा त, आगे क्या ये? या, और आगे क्या आ जाएगा ये? चार ये चार, अत्याचार बन जाएगा ये। ये अपने यण संधि का उदाहरण है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, अत्याचार। अगला प्रश्न है, सुसंस्कृत शब्द बना है, किससे बना है अपने? सुसंस्कृत में अगर देखें तो देखिए अपने इसका संधि विच्छेद अगर देखें, संधि क्या है इसमें? पहले देखिए उपसर्ग कौन सा है अपने? पहला उपसर्ग अपने सु है, और संस्कृत का अगर और टुकड़े करें तो संस्कृत के टुकड़े क्या होते हैं? समधन कृत होते हैं, समधन समधन कृत संस्कृत ये, तो अपने ऑप्शन सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। सु सम धन कृत, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है ये। अगला प्रश्न है, संगत शब्द का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? संगत का सही संधि विच्छेद अगर देखें तो क्या हो जाएगा? समधनगत होगा, सम धनगत, सम भी अपने म आधा वाला, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका एकदम सही आंसर है। क्वेश्चन अठारह है, शैतान की आंत का अर्थ क्या है अपने? अत्यंत दूर, धूर्त व्यक्ति या फिर नगण्य वस्तु, बहुत लंबी वस्तु या अत्यंत लाभदायक वस्तु। तो शैतान की आंत का मतलब क्या होता है अपने? अत्यंत धूर्त व्यक्ति होता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, भई गति सांप छचुंदर केरी, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है अपने? भई गति सांप छचुंदर केरी, यानी कि सांप छचुंदर की गति होना, ये इस लोकोक्ति का अर्थ है अपने, अपने क्या है? सांप और छचुंदर जैसा होना, छाप का छचुंदर जैसा होना, दुविधा में पड़ जाना या छचुंदर का सांप हो जाना, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए इसका मतलब क्या होता है? दुविधा में पड़ जाना होता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये एकदम करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन बीस है, तृष्णा के विपरीतार्थक शब्द का चयन करना है। विलोम शब्द क्या हो जाएगा अपने तृष्णा का? तृषा, वितृष्णा, तृप्ति या फिर लोभ, क्या होगा इसका आंसर? वितृष्णा होगा, ऑप्शन बी। तामसिक का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? सात्विक, अभय, दृढ़ या सामिष, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए तामसिक का अपने सात्विक हो जाएगा, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है सात्विक। देखिए ये तो अपने इक्कीस क्वेश्चन अपने किसके थे? हिंदी के थे, और बाकी ये क्वेश्चन अपने जीके के हैं, तो ये भी आप ध्यानपूर्वक देखिए और इनके कौन सा आंसर सही हो सकता है आप भी कमेंट करते बता सकते हैं, कमेंट करते हुए चल सकते हैं। अर्थूणा के प्राचीन मंदिरों का संबंध किस वंश से है? राठौड़, चौहान, सिसोदिया, परमार। तो अर्थूणा के प्राचीन मंदिर अपने बांसवाड़ा में है और इनका संबंध अपने कहाँ है? किससे? अपने परमार वंश से, ऑप्शन डी। राजस्थान के मिनी माउंट आबू के नाम से किसे जाना जाता है अपने? तो देखिए राजस्थान का मिनी माउंट अपने किसे कहते हैं? देखिए माउंट आबू तो अपने कहाँ है आप सभी को बताएं, सिरोही में है। और मिनी माउंट इसे कहा जाए तो किसे कहते हैं अपने? सीधा आप आंसर ध्यान रखें, हल्देश्वर महादेव जो अपने सिवाना में है, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। सिवाना कहाँ है अपने? बाड़मेर में है। यहाँ पर भी अगर देखें तो पीपलूद गांव, पीपलूद गांव, हल्देश्वर महादेव, सिवाना, ऑप्शन डी।
इसे कहते हैं अपने मिनी माउंट। अगला प्रश्न है, प्रतिहारकालीन महामारू शैली में निर्मित मंदिर कौन सा है? महामारू शैली में मेहंदीपुर बालाजी मंदिर दौसा, हर्षद माता मंदिर, गोगा जी का थान, हनुमान जी का मंदिर गोलासन। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो महामारू शैली में अपने हैं हर्षद माता मंदिर, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका एकदम सही आंसर है। अगला प्रश्न है, देवड़ावाटी जो कि मारवाड़ बोली की एक शाखा है, का संबंध किस जिले से है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए देवड़ावाटी का संबंध अपने किस जिले से है? सिरोही, जालोर, चित्तौड़गढ़ या करौली। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? फटाफट से आप आंसर बताइए। तो देखिए देवड़ावाटी अपने, ये अपने मारवाड़ की उपबोली है और ये अपने सिरोही क्षेत्र में बोली जाती है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, राजस्थान के वे जिले जिनकी स्थानीय बोली में ब्रिज भाषा का पुट देखने को मिलता है, तो ऐसी कौन सी, कौन सा क्षेत्र है जहाँ पर ब्रज भाषा का थोड़ा बहुत प्रभाव देखने को मिलता है? अपने भरतपुर बिल्कुल मिलता है, अलवर में भी मिलता है, धौलपुर में भी मिलता है। उपयुक्त सभी हो जाएगा इसका correct answer option D. Question सत्ताईस है, गौड़ीय संप्रदाय का प्रवर्तक किसे माना जाता है? देखिए गौड़ीय संप्रदाय अपने राजस्थान का तो मूल रूप से ये संप्रदाय नहीं है, लेकिन इसका प्रचलन राजस्थान में भी है। इसका अगर देखें प्रवर्तक किसे माना जाता है तो अपने चैतन्य महाप्रभु को माना जाता है, या फिर गौरांग महाप्रभु ऑप्शन में दे दे तो ये भी सही है अपने गौरांग महाप्रभु। और इसके अपने आ, इसकी प्रधान पीठ कहाँ है अपने? तो देखिए राजस्थान में अगर बात करें, राजस्थान के संदर्भ में बात कर रहा हूँ, भारत की नहीं राजस्थान की, तो गोविंद देव जी का जो मंदिर है अपने जयपुर में, गोविंद देव जी का मंदिर, यहाँ पर अपने इनकी प्रधान पीठ है, गोविंद देव जी मंदिर जयपुर में है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन अट्ठाईस है, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है अपने? रेवासा सीकर, बालोतरा बाड़मेर, नाथद्वारा राजसमंद या सलेमाबाद अजमेर। क्या होगा इसका आंसर? तो देखिए अपने निम्बार्क संप्रदाय की प्रधान पीठ अपने सलेमाबाद अजमेर में स्थित है, सलेमाबाद में। ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। परनामी संप्रदाय के प्रवर्तक संत कौन थे? तो परनामी संप्रदाय को चलाने वाले कौन है अपने? प्राणनाथ जी। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्राणनाथ जी। और इसका एक ग्रंथ पूछा जाता है एग्जाम में, कुजलम स्वरूप। कुजलम स्वरूप इनका एक ग्रंथ है अपने, परनामी संप्रदाय संबंधित ग्रंथ है अपने कुजलम स्वरूप। ये आप ध्यान ध्यान रखें। इस, इस संप्रदाय का प्रधान पीठ भी अपने राजस्थान में जयपुर में ही है, जयपुर में है। अगला प्रश्न है, बढ़ार क्या है? काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है, अपने राजस्थान की संस्कृति से संबंधित ये प्रश्न है। बढ़ार क्या है अपने? तो देखिए बड़ा बढ़ार शब्द अपने बढ़ार आ जाए, सामेला आ जाए, ये सभी अपने विवाह से संबंधित शब्दावली है, विवाह से संबंधित शब्दावली है। तो विवाह के अवसर पर जो भोज दिया जाता है, भोजन दिया जाता है, प्रतिभोज, उसको अपने क्या कहते हैं? बढ़ार कहते हैं। और सामेला किसे कहते हैं? बारात का स्वागत करने की जो प्रक्रिया होती है उसको बोलते हैं अपने सामेला। ये भी आप ध्यान रखें। तो ये विवाह से संबंधित है, ऑप्शन फर्स्ट।
महिलाओं द्वारा गोखरू आभूषण कहाँ पहना जाता है? गोखरू कलाई पर, कान पर, नाक में या पैर में? क्या होगा इसका करेक्ट आंसर आपके हिसाब से? तो देखिए गोखरू आभूषण की अगर बात करें तो अपने हाथ में पहना जाता है। कहाँ पर? हाथ में। और हाथ यहाँ ऑप्शन में नहीं दे रखा है, कलाई दे रखा है तो वो भी सही है। कलाई पर अपने बात करें तो नौकरी आभूषण भी कलाई पर ही पहना जाता है। नौकरी आभूषण है, गोखरू आभूषण है, ये सभी अपने कलाई पर पहने जाते हैं। बल्लैया आभूषण है, बल्लैया, ये भी अपने कहाँ पहना जाता है? ये भी अपने कलाई पर है। अगला प्रश्न है, बांड जाति का संबंध किससे है? बांड जाति का संबंध अपने अगर देखें तो बहुरूपिया कला से है। देखिए एक राजस्थान में नाम जानने को मिलता है अपने, जानकी लाल, जानकी लाल बांड, ये बहुरूपिया कला से संबंधित हैं और इनको राजस्थान का मंकी मैन कहा जाता है। देखिए बहुरूपिया कला किसे कहते हैं अपने? बहुरूपिया कला मतलब छद्मवेश धारण करना किसी का। जैसे ये अपने अधिकतर ये अपने बहुरूपिया कला में किसका प्रदर्शन करते हैं? बंदर बनते हैं, मंकी बनते हैं ये जानकी लाल जी भांड। तो आप ध्यान रखें ये भांड जाति का संबंध अपने बहुरूपिया कला से है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन तैंतीस, क्रमशः सर्वाधिक साक्षरता और न्यूनतम साक्षरता वाले जिलों के नाम कौन से हैं अपने? क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार अगर बात करें तो सर्वाधिक व न्यूनतम साक्षरता अपने किन जिलों की है? तो देखिए सबसे अधिक साक्षरता अगर बात करें तो कोटा जिले की है राजस्थान में अगर बात करें तो, और न्यूनतम साक्षरता अगर बात करें तो जालोर जिले की है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए देखिए जालोर शिक्षा में भले ही अपने सबसे कम साक्षरता है अपने राजस्थान में अगर बात करें 2011 के जनगणना से में अगर बात करें तो सबसे कम साक्षरता, सबसे कम पढ़े लिखे लोग अपने कहाँ हैं? जालोर में अगर 2011 की जनगणना के अनुसार अगर बात करें तो। तो देखिए कम साक्षरता मानकर जालोर वालों को हल्के में लेने की भूल मत कर देना। सर्वाधिक चयन आजकल यहीं से हो रहे हैं, जैसा कि अभी विधानसभा में भी मुद्दा उठा था एसआई भर्ती में अकेले 100 एसआई का चयन अपने जालोर क्षेत्र से हुआ है, ये न्यूज़ चली थी। अकेले 100 एसआई की अगर बात करें राजस्थान में 800 के समथिंग पोस्ट थी, तो केवल 100 एसआई अपने जालोर सांचौर क्षेत्र से चयन हुए थे, ऐसी न्यूज़ सुनने में आई थी। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में इनमें से कौन सा जिला 2011 में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व रखता है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? जयपुर, जैसलमेर, कोटा या धौलपुर? क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व यानी कि सबसे अधिक जनसंख्या आप एक किलोमीटर में प्रति वर्ग किलोमीटर में अपने कितने लोग निवास करते हैं सबसे अधिक? तो अपने है जयपुर में। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और सबसे कम घनत्व अपने कहाँ है? ये अपने जैसलमेर में है। घनत्व का मतलब क्या हो गया? एक वर्ग किलोमीटर में, एक वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या वो घनत्व कहलाता है। तो एक वर्ग किलोमीटर में अपने जयपुर में सबसे अधिक लोग निवास करते हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और देखिए इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना है। राजस्थान में 2011 में महिला साक्षरता दर कितनी रही है?
पचास पॉइंट पचपन परसेंट, बावन पॉइंट एक परसेंट, चौपन पॉइंट सतहत्तर परसेंट या छप्पन पॉइंट इक्यासी परसेंट। क्या होगा इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए, ये आपका होमवर्क है।